We are bear market apps, Phoenix on our side, we riding dust.
तो tokenomics के अंदर पांच इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है। पहला आपका Total Supply होता है, फिर Circulating Supply होता है परसेंटेज के हिसाब से और कितना अमाउंट है उसके हिसाब से। इसके बाद एक और चीज़ होती है कि कितना टोकन इमिशन हो रहा है, राइट, हर साल कितने टोकन रिलीज हो रहे हैं, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा होता है। इसके बाद ये भी होता है कि अगर जो सप्लाई पूरी जब अनलॉक हो जाती है, राइट, जो सप्लाई Total Supply मार्केट में आ जाती है, उसके बाद इन्फ्लेशन रेट क्या है, वो भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा होता है। सो वो, अ, बाद में डिपेंड करता है कि आपकी जो Circulating Supply है वो पूरी हंड्रेड परसेंट होगी, उसके बाद इन्फ्लेशन रेट जो है वो एप्लीकेबल होती है और वहाँ पे बर्निंग है या नहीं है वो भी काफ़ी मैटर करता है। तो tokenomics से काफ़ी चीज़ें होती है, उस पर circulating supply, Total Supply, Supply Distribution कैसा है, उसके अंदर वेल कॉन्सेंट्रेशन कितना है, रिटेल कॉन्सेंट्रेशन कितना है, वेल कॉन्सेंट्रेशन मतलब बड़े अकाउंट कितना परसेंट ऑफ सप्लाई होल्ड कर रहे हैं और रिटेल के पास डिस्ट्रीब्यूशन किस टाइप से वो दिख रहा है, तो वो चीज़ें काफ़ी मैटर करती है। इसके अला-, अलावा Token Utility क्या है वो मैटर करता है और the same time Vesting Schedule क्या है। Vesting Schedule अगर अर्ली इन्वेस्टर्स है या फिर टीम भी है तो उनके टोकन लॉकअप कितने टाइम तक है और कितने टाइम के बाद उनके टोकन अनलॉक रह गए, तो जितना फेयर, अ, Vesting Schedule होता है, जितना टाइट Vesting Schedule होता है, उतना वो tokenomics ऑन पेपर अच्छा दिखता है। तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखना होता है। सप्लाई, अ, सॉर्ट ऑफ वन बिलियन से नीचे अगर सप्लाई है तब तो I don't think कि इतनी कोई मेजर प्रॉब्लम है। वन बिलियन एक सॉर्ट ऑफ स्टैंडर्ड आजकल बन गया है और ये सप्लाई का जो डेटा उस पर डिपेंड करता है कि अगेन कितने ज़्यादा पार्टिसिपेशन होने वाला है फ्यूचर में। जनरली अगर मीम कॉइन्स का आप देखोगे सप्लाई ज़्यादा होती है और प्राइस उसके हिसाब से कम होती है, क्योंकि वो मासेस को टारगेट करते हैं। उनका ऐसा होता है कि काफ़ी ज़्यादा लोग उसको बाई कर रहे हैं, रिटेल मार्केट पे ही वो फोकस करते हैं। तो जो कॉइन जितना ज़्यादा रिटेल मार्केट पे फोकस करता है, जिसका यूज़ केस रिटेल, अ, हैवी होता है, तो उसकी सप्लाई थोड़ी सी ज़्यादा होती है। और या मेटावर्स की बात करते हैं तो उसमें रिटेल का इन्वॉल्वमेंट बिल्कुल होता ही है, रिटेल का पार्टिसिपेशन होगा। उस हिसाब से वन बिलियन सप्लाई अगर होती है तो वो एक डिसेंट सप्लाई है, वो कोई बड़ी सप्लाई नहीं है, राइट। सो वन बिलियन सप्लाई यहाँ पे ज़्यादा नहीं है अगर अ, उस चीज़ को कंसिडर करते हैं कि मार्केट में कितना ज़्यादा पार्टिसिपेशन आने वाला है फ्यूचर में, तो उसके हिसाब से it is sort of decent supply. इतना ईजी नहीं जितना ईजी लगता है, राइट। आप खाली, अ, डेटा लेके पुट कर रहे हो तो उससे मतलब नहीं, उस डेटा को आप पुट कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि ये वन बिलियन है तो ये जस्टिफाई है कि नहीं है। वो कैसे पता लगेगा? वो पता लगेगा कि आपने कितना रिसर्च किया है, आपको मार्केट की कितनी समझ है। तो वो जो अंडरस्टैंडिंग है वो तो कैसे डिपेंड होगी, वो डिपेंड होगी कि आप कितना फॉलो कर रहे हो, राइट। वो एक्सपीरियंस के साथ आएगी। वो ऐसा नहीं कि आप आज से, अ, बोला कि सर ने ऐसा ऐसा बताया है, मैं ऐसे काम चालू करूँगा और इसके हिसाब से सारे कॉइन की रिसर्च करना मैंने चालू कर दिया और दो तीन मैंने अलग अलग you know sort of report देख ली, दो तीन अलग अलग, अ, वीडियोस देख ली, उसके हिसाब से डेटा कलेक्ट कर दिया और अपना थीसिस बना लिया और सोच लिया अरे यार अपने को तो सब आता है। तो ये काफ़ी बड़ी गलतफहमी हो जाती है। क्रिप्टो एक ऐसी स्पेस है, क्रिप्टो एक ऐसी इंडस्ट्री है जिसमें किसी बंदे ने एक महीने भी काम किया तो उसको लगता है उसको सब आता है, बट एक्चुअल में ऐसा है कि जो बंदा दस साल से काम कर रहा है उसको भी सब नहीं आता है, राइट। इतना ज़्यादा यहाँ पे लोगों को मिथ है।
एक्चुअल में तो अभी भी लोग सीख रहे हैं, विटालिक भी रोज़ सीख रहा है। विटालिक बुटेरियन जो इथेरियम का फाउंडर है वो आज भी सीख रहा है, क्योंकि इंडस्ट्री इनोवेट हो रही है। इंडस्ट्री में वेब थ्री और क्रिप्टो के अंदर जो भी बंदा बोलता है उसको सब आता है, तो उससे बड़ा चूतिया कोई भी नहीं है। और अगर वो समझता है उसको सब आता है तो फिर उसकी वहाँ से सॉर्ट ऑफ ग्रोथ जो है डिक्लाइन होना स्टार्ट हो जाएगी, वो कभी उसकी इंटेलेक्चुअल ग्रोथ नहीं हो पाएगी इस स्पेस में। इसलिए आप भले कितना ही टाइम स्पेंड कर चुके हो, तीन साल लगा दिया, चार साल लगा दिया, बट आपकी जो लर्निंग कर्व है कभी ख़त्म नहीं होनी चाहिए। जितनी लर्निंग कर्व आपकी ख़त्म होगी क्रिप्टो के अंदर, उसके बाद आपका ग्रोथ रुक जाएगा। जैसे piece of advice I would like to share with you, उस चीज़ का आप थोड़ा ध्यान रखिए। इसके बाद बात करते हैं Circulating Supply परसेंटेज की। तो कितनी Circulating Supply है और उसका परसेंटेज कितना है, राइट? यहाँ पे, अ, ये Circulating Supply का कितना परसेंटेज एक अच्छा मैट्रिक्स होता है उस पर अपन बात करते हैं। तो अगर Circulating Supply 50% से ज़्यादा है तो वो सॉर्ट ऑफ गुड के अंदर आती है कि हाँ ठीक है, डिसेंट इनफ है। अगर Circulating Supply 75% से ज़्यादा है तो वो ग्रेट में आ सकती है कि काफ़ी ग्रेट tokenomics है, काफ़ी सही है उस केस पे। अगर 100% Circulating Supply है तो वो उससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता। बट यहाँ पे ये चीज़ ये भी आपको देखनी पड़ेगी कि जितना नया टोकन होता है, स्पेशली अभी लास्ट ईयर जो टोकन लॉन्च हुआ है उनमें अगर बात करोगे तो आपको Circulating Supply इसी टाइप से दिखेगी, thirty percent, forty percent, twenty five percent. तो एट द सेम टाइम आपको इन्वेस्टमेंट करके पैसा कमाना है तो ये भी है कि जो प्रोजेक्ट अभी रिसेंटली लॉन्च हुए हैं, नई थीम पे काम कर रहे हैं, मेटावर्स गेमिंग पे काम कर रहे हैं, तो उस पर पोटेंशियल ज़्यादा है, राइट? उन थीम में पोटेंशियल ज़्यादा है, तो उन प्रोजेक्ट को अगर आप ट्रैक करोगे तो आपको वहाँ पे Circulating Supply आपको generally ten percent, twenty percent, thirty percent ही मिलेगी। तो यहाँ पे it is not that much of a problem, right? अगर Circulating Supply कम भी होती है, अगर एप कॉइन के यहाँ पे टेन परसेंट भी होती है तो मुझे वो चीज़ का इतना फर्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि मुझे ये पता है कि प्रोजेक्ट नया है। इंपॉर्टेंट ये है कि Vesting Schedule क्या है, राइट? अगर Vesting Schedule ऐसा है कि दो साल के बाद सारी सप्लाई अनलॉक हो जाएगी तो वो काफ़ी सही है, तो फिर तो Circulating Supply जो है वो नाइन्टी परसेंट से ऊपर चली जाएगी या हंड्रेड परसेंट भी जा सकती है, तो उस केस में प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो यहाँ पे ये देखना पड़ेगा कि Vesting Schedule कैसा है। ये चीज़ इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है नए प्रोजेक्ट के लिए, नए टोकन्स के लिए जो रिसेंटली लॉन्च हुए हैं, कि उनका Vesting Schedule कैसा है, उनके जो टोकन अनलॉक हो रहे हैं कब होने वाले हैं और कितने टाइम के बाद Circulating Supply जो है एटी नाइन्टी परसेंट के ऊपर चली जाएगी, वो चीज़ ज़्यादा हमको देखनी पड़ेगी। यूटिलिटी वाला सेक्शन ऐसा है कि नाइन्टी परसेंट प्रोजेक्ट ऐसे होते हैं उनकी यूटिलिटी होती नहीं है। उनकी यूटिलिटी ऐसी होती है कि स्टेक आप करके रिवॉर्ड कमा सकते हो या फिर लिक्विडिटी पूल बना सकते हो जिस पे, उससे आप रिवॉर्ड कमा सकते हो, वही होती है। तो उस पर कोई मतलब नहीं है। तो यूटिलिटी जितनी ज़्यादा रहती है, एटलीस्ट दो यूटिलिटी होना ज़रूरी है। तो ये चीज़ आपको देखनी है, जो भी प्रोजेक्ट आप एनालिसिस करो उसकी यूटिलिटी काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है। जितनी ज़्यादा यूटिलिटी होती है उस कॉइन की इकोसिस्टम के अंदर या प्रोजेक्ट के अंदर, चार पाँच होती है, उससे ज़्यादा होती है। जितनी ज़्यादा यूटिलिटी होगी उतना ज़्यादा उस टोकन का यूज़ होगा और प्रोजेक्ट प्रॉपर डेवलप कर रहा है, रोड मैप अचीव कर रहा है, तो वो टोकन की प्राइस आगे फ्यूचर में ग्रोथ होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। जैसे लेयर वन ब्लॉकचेन की यूटिलिटी की बात करते हैं तो लेयर वन ब्लॉकचेन की यूटिलिटी जनरली जो डिफाइंड यूटिलिटी होती है वो प्रूफ ऑफ स्टेक ब्लॉकचेन्स की अगर बात करते हैं तो एक तो स्टेकिंग हो जाती है और सेकंड होता है कि जो ट्रांजैक्शन फीस होती है, राइट, जो नेटवर्क फीस होती है उस पर वो कॉइन है वो यूज़ होता है। इथेरियम पे आपको ट्रांजेक्शन करना है तो गैस फीस आपको किस पे पे करनी पड़ती है, इथेरियम पे पे करनी पड़ती है, तो उसकी यूटिलिटी हो गई। मेटावर्स के कॉइन की अगर डिफाइंड यूटिलिटी की बात करते हैं, स्टैंडर्ड यूटिलिटी की बात करते हैं, तो एक तो पेमेंट हो गया और स्टेकिंग तो एक सॉर्ट ऑफ स्टैंडर्ड ही हो गया कि सब फॉलो कर ही रहे। बट जो कोर यूटिलिटी मेटावर्स कॉइन्स की है वो पेमेंट है कि जो भी मेटावर्स का इकोसिस्टम बनेगा, जिसका इकोनॉमी होगा मेटावर्स का, उसको जो पावर करेगा, उसके पेमेंट्स को जब हैंडल करेगा वो उनका कॉइन करेगा, राइट। Supply किसको कितनी जाएगी और कब जाएगी, राइट, उसका पूरा tokenomics होता है। बीस परसेंट इन्वेस्टर्स के पास जा रही है, पाँच परसेंट एडवाइजर के पास जा रही है, दस परसेंट मार्केटिंग के लिए है। तो वो लोग उस Supply को कैसे अलोकेट करने वाले, कैसे डिस्ट्रीब्यूट करने वाले, वो चीज़ काफ़ी मैटर करती है। तो अच्छी tokenomics, अच्छा Supply Distribution वो होता है जहाँ पे रिटेल के पास Supply ज़्यादा जाती हो, राइट, जहाँ पे टीम कम Supply होल्ड कर रही हो, जहाँ पे इन्वेस्टर कम Supply होल्ड कर रही हो। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन क्लिक करना ताकि फ्यूचर में और भी वीडियोस के अपडेट मिलते रहे। Thank you.